नमस्कार दोस्तों, Quality Hub India के इस प्रोग्राम में मैं आर्यन विश्वकर्मा आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, discovery और invention दो क्रिटिकल टर्मिनोलॉजी हैं, काफी बार इनमें कंफ्यूजन भी रहता है, उसी कंफ्यूजन को हम इस मॉड्यूल में दूर करेंगे। तो पहला टर्म हो गया क्या? Discovery. Discovery का डेफिनेशन क्या हो जाएगा? The act of finding और exploring something new that has not been found before is termed as discovery. यानी कि ऐसा कोई चीज आप ढूंढ के निकाल रहे हैं जिसको कि पहले किसी ने ढूंढा नहीं है। यानी कि discovery का मतलब हो गया ऐसी कोई चीज जो कि मिली नहीं थी लेकिन थी, है कि नहीं? यानी ऐसी कोई चीज जो कि ऑलरेडी अर्थ पे या कहीं पर भी एग्जिस्ट कर रहा था, हमें नहीं मिला था, हमने उसको डिस्कवर किया। जैसे कि एग्जांपल ले लेते हैं, एटम का आविष्कार किया गया है, ठीक है ना, न्यूट्रॉन प्रोटॉन का आविष्कार किया गया है। जब यह आविष्कार किया गया तो क्या उसके पहले वो नहीं था? उसके पहले भी था, है कि नहीं? हम तरह-तरह के टेलीस्कोप से हम ब्रह्मांड को देखने की कोशिश करते हैं, हम बहुत सारे तारों को उसके बाहर भी देखते हैं, अलग-अलग गैलेक्सी को देखते हैं, ठीक है ना। तो ये सब जब आविष्कार किए जाते हैं तो क्या उसके पहले वो प्रेजेंट नहीं थे? उसके पहले भी थे वो, लेकिन हमने उसको बाद में ढूंढा है। तो discovery एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कि हम कुछ नया ढूंढते हैं लेकिन वो पहले से एग्जिस्ट कर रहा होता है। लेकिन invention क्या होता है? इससे उलट होती है। यानी कि invention में क्या होता है, हम कुछ नया बनाते हैं, ऐसा कोई प्रोडक्ट बनाते हैं, इन्वेंट करते हैं जो कि पहले से एग्जिस्ट नहीं कर रहा होता है। जैसे कि कंप्यूटर किसी ने बनाया, बल्ब किसी ने बनाया, टेलीफोन किसी ने बनाया, बिजली का आविष्कार किया गया, कैमरे का आविष्कार किया गया, है ना। ये सारे क्या हो गया, ये सारे invention है। यानी कि ऐसे कोई चीज जो कि पहले एग्जिस्ट नहीं कर रही थी, किसी ने रिसर्च किया, डेवलपमेंट किया और उसके बाद में उसको पहली बार बनाया जो कि अर्थ पर पहले नहीं था। तो ये क्रिटिकल डिफरेंस हो जाएगा discovery और invention का। दूसरा डिफरेंस ले लेते हैं, discoveries are usually natural occurrences. तो दोस्तों जनरली क्या होता है, ये सारे जो होते हैं नेचुरल अकरेंसेस होते हैं। जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया न्यूट्रॉन का, प्रोटॉन का, है ना। तो ये सारी चीजें पहले से थी, ये नेचर का पार्ट है, लेकिन हमें बाद में मिला है। लेकिन इसमें क्या होता है invention में, inventions are man made और scientifically occurrences of objects that exist due to the will power and creation of human beings. यानी कि किसी ने मेहनत किया, किसी ने रिसर्च किया, रातों रात जागा और काफी दिनों के मेहनत करने के बाद में कुछ नया प्रोडक्ट या सर्विस, सर्विस भी हो सकता है, उसको पहली बार उसने लॉन्च किया, बनाया, लोगों को दिखाया, दुनिया को दिखाया, ठीक है ना। जैसे कि थॉमस अल्वा एडिसन, उन्होंने जब बल्ब का आविष्कार किया था तो पहले ये था नहीं, पहली बार उन्होंने बनाया उसको, ठीक है ना, तो उन्होंने बल्ब को इन्वेंट किया। ग्राहम बेल ने टेलीफोन का आविष्कार किया तो टेलीफोन उसके पहले था नहीं, उन्होंने पहली बार उसको बनाया, है ना, तो साइंटिफिक रिसर्च किया, बहुत मेहनत किया और उसके बाद में उसको बनाया। Discovery involves the process of exploration of the world around us. हम इधर उधर जाते रहते हैं, कहते हैं ना discovery किया हमने पर्टिकुलर ज्योग्राफिक एरियाज का। अभी भी बहुत सारी चीजें जो रहती हैं, कभी कोई झील कोई डिस्कवर करता है, माउंट एवरेस्ट में किसी कोने में, कहीं पर किसी पहाड़ के पीछे में कोई मंदिर निकलता है, ठीक है ना। इसका मतलब नहीं कि वो मंदिर या जो झील थी वो पहले एग्जिस्ट नहीं कर रही थी। अभी कुछ दिन पहले मैंने अखबार में पढ़ा था, कहीं पर किसी पहाड़ के ऊपर में बीच में कोई क्रेटर या कोई झील वगैरह इस तरह से मिली है, ठीक है ना। इसका मतलब ये नहीं कि वो पहले नहीं था, हो सकता है सैकड़ों सालों से, हजारों सालों से वो एग्जिस्ट कर रहा था, लेकिन अभी हमको पता चला, तो ये कहलाएगा discovery. लेकिन invention क्या होता है? The invention involve the process of experimentation. यहां पर हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, लैब में टाइम लगाते हैं, तरह तरह के इंस्ट्रूमेंट, गैजेट्स वगैरह का हम इस्तेमाल करते हैं और कुछ नया डेवलप करते हैं। दोस्तों discovery को हम पेटेंट नहीं कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था, हमने उसको सिर्फ ढूंढ के निकाला है। लेकिन invention को हम पेटेंट कर सकते हैं, जैसे कि आपने किसी नए तरह का कुछ, आपने कोई धातु बना लिया, कोई नया आपने इक्विपमेंट बनाया, आप उसे पेटेंट कर सकते हैं। Discovery जो होता है दोस्तों, जनरली एक्सीडेंट से ये निकलता है। एक्सीडेंटली आपने किसी पर्टिकुलर ओर को निकाल लिया, जैसे कि हमने बॉक्साइट को निकाला, आयरन को ढूंढा, है ना, बहुत सारे तरह के हमारे जो एलिमेंट्स होते हैं ये सारे डिस्कवर्ड है। इसका मतलब नहीं कि पहले नहीं था। लेकिन invention क्या होता है? Invention को क्रिएट किया जाता है, काफी रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके, आर एन डी करके पैसा खर्चा किया जाता है, मेहनत लगता है और उसके बाद में उसको बनाया जाता है। जैसे कि पेनिसिलिन हो गया, पेनिसिलिन का invention किया गया। एप्पल का आईफोन है, उसका invention किया गया। घड़ी का invention किया गया, स्पीकर का invention किया गया। तो दोस्तों ये क्रिटिकल डिफरेंसेस हो जाएंगे discovery और invention के। यानी कि discovery जो है ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा था चीजें, आपने उसको ढूंढ के निकाला, जैसे कि न्यूट्रॉन, प्रोटॉन या कोई स्टार का discovery किया। लेकिन invention क्या होता है? आप नई चीज बनाते हैं, जैसे कि बल्ब हो गया, टेलीफोन हो गया, स्पीकर हो गया, घड़ी हो गया, कैमरा हो गया, वगैरह वगैरह। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि discovery और invention दोनों के, आ, डिफरेंसेस क्लियर हो गए होंगे। आ, वीडियो अगर पसंद आए इसको लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और हाँ दोस्तों, अपने कैरियर को नई ऊंचाई में लेकर जाने के लिए हमारे online training cum certification programme का बेनिफिट जरूर उठाएं। हमारे वेबसाइट को w w w dot quality hub India dot com को जरूर विजिट करें। यूट्यूब में हमारे तीन चैनल है दोस्तों, Quality Hub India, ज्ञान ज्योति इंडिया और टेक्निकल Hub India. तीनों चैनल को एक्सप्लोर करें, सब्सक्राइब करें और नई नई चीजों को सीखें। वीडियो के बारे में कुछ अगर सुझाव है दोस्तों कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। टेक केयर दोस्तों, जय हिंद।